आपनो दूसरा वीडियो है पलसेस का और पहले वीडियो के अंदर अपना इनलिस्ट किया था सारे पैस्त को अब अपन बात करेंगे हेलीकोवरपा आर्मी is there geikman port borer की जैसा मेंने पहले अस वीडियो के अंदर भी बताया था इसे उपनां ग्राम-पोर्ट बोरुरर बोलते हैं शांटन से बूलन बलवर्म नियार और अमेरिकण बोलवर्म मोलते हैं इसकी जीनस हेलिगो वर्पा आर्मी जह रहा है कुछ क्रॉप्स जीनस पहलो Storage यह कहां कहां पाया जाता है ग्राम पोर्ड बोरर और ग्राम केटरपिलर इस कॉस्मा पॉलिटिन एंड इस वाइड डिस्टिबूटेड इंडिया लगवा पूरे भारत के अंदर है यह पाया जाता है और भारत के अंदर इनहीं पूरी विस्व के अंदर यह पाया जाता है य उसके अलावा सारे जो पलसेज हैं उनको अपने देखा ही है पड़ाई है लिस्ट के अंदर इनको भी नुक्षान पहुंचाता है कैसे पैचाने के लिए भी हम आपको मैं डाइग्राम भी बताऊगा आपको और उसमें सबसे पैचानने का जो अच्छा है तरीका है जो मोथ है वो काफी बड़े होते हैं ताउटली बिल्टेंड ये लू इस ब्राउन ये ही कि इसका इंपोर्टेंट करेक्टर इसके साथ साथ जो दूसरा इंपोर्टेंट करेक्टर है there is a dark-speak and dark area near the outer margin of the four wing outer margin of the forewing forewings are marked with grey wavy lines and black spot on varying size on the underside of the underside and black kidney shaped mark and around spot on underside ये तो हुआ fourwing का the handwing कैसे होते है the handwing are whitish and lighter in color with broad blackish band and outer margin ये हुआ adult के बारे मैं अभी आपको डाइग्राम भी बताऊंगा इसका the caterpillar when full grown there are 3.5 cm in length लगभग 35 mm length का होता है और इती ही length का है आपका wing expanse है वो adult होता है 25-30 mm और जो इसका color है जनरली ग्रीनिस कलर होता है और ग्रीनिस कलर के साथ में एक जो इसकी इंपोर्टेंट है वो है broken gray lines along the side of the body अब मैं आपको इसको डाइग्राम की साहिता से आपको दिखा रहा हूँ अपन डाइग्राम के लिए अपने को उसमें चलना पड़ेगा और अपन है डाइग्राम के लिए अपने को गैलरी के अंदर चलना पड़ेगा ये गैलरी है और इसमें अपन डाइग्राम देखेंगे इसका यह है दिस्वनिज था है लिगो वरुपा लाइप आर्मी जेरा की लाइप शाहिए यह देखो यह है अपन सबसे पहले हम आपको एडल को ब्रोड गर के बता रहा हूं और इसमें जो अपने इंपोर्टेंट करेक्टर पढ़ होता है और एब्डोमन है इसके उपर भी ब्लैक बेंड्स होते हैं तो यह बहुत ही बढ़िया फिगर दिया हूआ है और ब्राउनिज कलर का यह मोथ होता है इसके बाद में मोथ के बाद अपन ने दूसरी बात की थी लार्वा की लार्वा में इसमें दो अपने साइड में दिखाई DEREE है ऐसी की ऐसी ही दूसरी साइड में होगी हुगी और यदि आपन इसको हैंद लेंज के शायतासे यह उससे देखते हैं तो इसकी बोड़ी के ऊपर है हलके हलके hairs भी होते हैं यह लार्वा है एडल्ट भी है यह आप एडल्ट यह एक्स देख सकते हैं अपने पहले देखा ही है और यह इस तरह के प्यूपा होंगे तो यह लाइप साइकल है इसकी और इससे है अपन बोट को बिल्कुल किलियर कट पैचान सकते हैं अब आगे हाद यह जलता है आई-डेन्टिफिक्खेशन के बाद में अपना इसका है ऑपने डिसक्रिप्शन पे और डिसक्रिप्शन में इपने है पडैंप आई इसके अंदर आते है और जो अबये अब भी हैं देख खता लार्वा के अंदर Greenish with dark broken grey lines वो अपने साइड के अंदर एक लाइन देगी थी दूसरी साइड में वैसे की वैसे ही होती है अब अपन इसकी life history के बारे में पढ़ेंगे life history में है एक single female है वो tender plants के उपर है अपना अंडे देती है less singly acts on tender parts of the plants single female lays about 741 eggs in four days the eggs are signing greenish yellow और उसके बाद में ये दो से चार दिन में हैस हो जाते है hedge in two to four days और temperature के इसाप से April to October और उसके बाद यदि फर्वरी मार्ज है तो इसकी duration है वो सर्दियों के अंदर है बढ़ जाएगे six days in फर्वरी और जो young larvae है वो foliage के उपर feed करती है उसके बाद में फीड करती है इक इसको fid day इसे भष्वरा पार फीड गरती है इसापन इसको फीड चैन सकते हैं और यह मापको broad कर गरे दिखा रहा हो इसके अंधर जब इह लार्वा फीड गरती है तो आधा जाना मू अंदर रखती है और पूरी Б tornar टी है तो यह देखो, यह इसमें लिखा भी है October 6 days when the young larvae feed on foliage, sometime later bore into the ports and feed on developing grains with their hanging body outside और कोई larva है जंडरली, अपने बोडी को है बहार लटकाए हुए नहीं रहती है, जबकि इसकी बोडी है बहार लटकती रहती है तो यह एक larva को भी पैचाने का एक और important character है, इसका body hanging outside They move from port to port and full fed 13 to 19 days यानि जो larvae period है, वो 13 to 19 days का होता है, biting and shaving type case के mouth parts होते है और जो last larvae इंस्टार है, वो 35 mm होती है, लगवे 5-6, 16 इंस्टार होती है Full larvae come out from one pupate in the soil, यह big important है, soil के अंदर इसका pupation होता है And the pupil last for 8 to 15 days, but winter duration is prolonged, particularly in northern India Some people remain in facultative diaper during November to April, there may be 8 overlapping generations in the year Some people remain in the year, लगवे पूरे साल, जैसे South India है उसमें लगवे पूरे साल में पाई जाती है North India के अंदर है यह थोड़ा सड़ियों के अंदर है, दो तिन मैने डाइपा जवस्ता में चले जाती है बाकी की है यह पूरे साल पर नुकसान पहुंचाती है Host Plants अभी अपने बात किती है, चिकपी, पीजेन पी, मूंग, यह तो अपने अभी क्योंकि पलसेज के पढ़ रहे हैं स्टेज इसकी देवेश पहुंचाती है, और यह स्टेम को फीड करती है, फ्रूट को फीड करती है, में ली फ्रूट को फीड करती है आल्डो प्रिफर्ट फूट प्लांट्स लाइक ग्राम एंड रेड ग्राम, दा लार्वी आर पोलिफेगस, फीड करती है और उसके बाद में यह सीड को खाती है जो भी अपनने मैंने उसमें पहली में बताया था जैसे यहां अपन ग्राम की बात कर रहे हैं तो पोड होंगे, तो पोड को फीड करती है, टोमेटो के अंदर है, टोमेटो को नुक्सान पहुंचाती है, कोटन के अंदर बोल्स को नुक्सान पहुंचाती है तो जनरल यह जो फ्रूट है उस पार्ट को यह नुक्सान पहुंचाती है जो सिंगल आरवा है वो लगवक 30 से 40 पोड इसको खा जाता है काफी इंपोर्टेंट पैस्ट है ये मेनिजमेंट टाइमली इसका मेनिजमेंट नहीं करते हैं तो काफी नुक्षान पहुचा दिया सबसे पहले तो है इसके बाद जो थर्ड है वो है मिक्स इंटर क्रोफिंग विद नौन प्रिफर्ड होस प्लांट लाइक बारले वीट लिंसीड एक्स्ट्रा यह भी एक इंपोर्टेंट टैक्टिस है इसके बाद में अपने को हाथ से दिख जाती है इनिशियल स्टेज भी अपने को दिखती है तो है अपने इसको हैंड पिक भी करते हैं यह इंड पिकिंग धूरिं अर्ली आवर्स फिर उसके बाद में बहुत और अच्छा इंपोर्टेंट इसका कंट्रोल मेजर से वो है NPV अप्लाई NPV, नुकलियर पोलियड्रोसिस वाइरस एड़ दरेट ओप 250 तु 500 LE लार्वल इक्यूवेलेंट और इसको है अपन इंसेक्टी साइट के साथ भी अपलाई कर सकते हैं और यह जो NPV है यह अपने फार्मर्स लेवल पे भी अपन तयार कर सकते हैं वो अपन प्राक्टिकल एक्साइज के अंदर पड़ेंगे और काफी सस्ता काफी चीपर और काफी अफेक्टिव भी है इसके बाद भी यदि यह कंट्रोल नहीं होता है तो पोर्ड वोरर केन भी मेनेज बाई स्प्रेइंग एकोनोमिक थ्रेश्यूर लेवल वन लार्वा पर फाइब प्लांट्स और अपन है एंडोशलफान एंडोशलफान तो अभी बेन है तो अपन इसको कुनालफोस इसकी जगए अपन कुनालफोस काम में ले सकते हैं कुनालफोस और इसके अलाव कोई भी जो सेंथेटिक पार अथ्राइट से साइपर में 325 एसी या फिर है फैन वल्लेट क्योंकि अपने को एक इस्प्रे से काम नहीं चलता है दो तिन इस्प्रे की जोड़ होता है अल्टरनेट इस्प्रे करने पड़ते हैं तो अपन रिपीट करेंगे एक के बाद दूसरा अपन रिपीट करेंगे अपन मेला थियां डस्ट भी इस पर अपलाई कर सकते हैं इनीचेली स्टेज के उपर तो इस तरह से अपन है इसको कंट्रोल कर सकते हैं